नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर तरीके का स्टेट, हर एक प्लेयर का रिसेंट फॉर्म, पिच रिपोर्ट, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको इस टीम में पिक कर सकते हो, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको इस टीम में ड्रॉप कर सकते हो, ये सारे के सारे चीज़ मैं आपको प्रॉपर एनालिस करके डिस्कस करने वाला हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा और वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सब कुछ मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं समरसेट और नॉटिंघमशायर के बीच में T20 Blast का थर्ड क्वालिफायर मैच प्रेडिक्शन जो खेला जाने वाला है सेवन जुलाई इलेवन पी एम। कहाँ पर? एमिरेट्स ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। यहाँ पर जो पिच रहता है ना, मतलब मैनचेस्टर पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली थोड़ा हार्ड पिच रहता है। यहाँ पर पेस और बाउंस आपको देखने को मिल जाएगा। पेस और बाउंस होने के कारण पेसर को यहाँ पर अच्छा खासा मदद मिल सकता है और आसानी से बैट के ऊपर आ सकते हैं। इसलिए अब यहाँ पर आपको इजीली वन सेवेंटी प्लस रन देखने को मिल जाएगा अगर बैट्समैन खुद से कुछ खराब ना खेले तो। इंटरनेशनली यहाँ पर आठ टी ट्वेंटी आई मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने टू टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने सिक्स टाइम मैच ऑन किया है। फास्ट इनिंग्स के एवरेज स्कोर की बात करें तो इंटरनेशनली 164 हाईएस्ट स्कोर पाकिस्तान के नाम है, लोएस्ट स्कोर न्यूजीलैंड के नाम है। अब डोमेस्टिक का भी रिकॉर्ड देख सकते हो। डोमेस्टिकली यहाँ पर 59 टी ट्वेंटी मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने 33 टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने 23 टाइम्स मैच ऑन किया है। फास्ट इनिंग्स के एवरेज स्कोर की बात करें तो डोमेस्टिकली 164 हाईएस्ट स्कोर लंकाशायर के नाम है और लोएस्ट स्कोर वर्सेस्टरशायर के नाम है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, डेढ़ सौ से बिलो 18 टाइम्स, 152 169 18 टाइम्स, 172 189 13 टाइम्स और 190 अबव 10 टाइम्स रन जा चुका है। मतलब यहाँ पर डिसेंट स्कोरिंग होता है अगर कुछ खराब ना खेले तो बैट्समैन। पिछले कुछ मैच का scorecard देख के आपको पिच के बारे में और करीब से समझ में आ जाएगा। पिछला जो मैच खेला गया था सेकेंड जुलाई, उस मैच में नॉर्थहैम्पटनशायर ने पहले बैटिंग करते हुए 138 किया था। आ, बहुत ही खराब बैटिंग किया था, लेकिन लंकाशायर ने वो रन आसानी से चेज कर दिया था। आप देख सकते हो फिर से यहाँ पर लंकाशायर और डर्बीशायर के बीच में जो मैच खेला गया था उस मैच में आप देख सकते हो लंकाशायर ने पहले बैटिंग करते हुए 177 किया था और डर्बीशायर ने वो रन चेज नहीं कर पाया। फिर से यहाँ पर लंकाशायर और धराम के बीच में जो मैच खेला गया था वो सेकेंड इनिंग्स में डी एल एस मेथड के चलते हुए ओवर थोड़ा काट कर दिया गया था, लेकिन फिर भी डिसेंट स्कोरिंग हुआ। फिर से यहाँ पर लंकाशायर और नॉटिंघमशायर के बीच में जो मैच खेला गया था उस मैच में आप देख सकते हो दोनों इनिंग्स में वन एट्टी प्लस स्कोरिंग हुआ। फिर से यहाँ पर लंकाशायर का टीम कोलैप्स कर गया था, इसीलिए आपको ज़्यादा रन नहीं देखने को मिला। मतलब मोरल ऑफ द स्टोरी क्या हुआ, अगर बैट्समैन ठीक ठाक खेल लेते हैं तो आपको यहाँ पर इजीली 170 प्लस रन देखने को मिल जाएगा, लेकिन ये उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है। यहाँ पर इजीली आपको 170 प्लस रन देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं सोमरसेट की possible playing eleven with recent form. Tom Banton के साथ आपको विल स्मिथ को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। टॉम बेंटन का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया। उसके बाद आपको विल स्मिथ को देखने को मिल जाएगा। विल स्मिथ लास्ट तीन चार मैच में काफ़ी अच्छा किया था। आप इसका रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हो, यहाँ पर छः रन को छोड़ दीजिए, यहाँ पर आठ रन को आप छोड़ दीजिए। उसके बाद fifty two, ninety four, thirty six, sixty six, seventy eight और सिक्सटी वन, मतलब डिसेंट स्कोरिंग किया है ऑलमोस्ट हर मैच में ही। उसके बाद आपको टॉम कैडमोरे को देखने को मिल जाएगा। ये कंसिस्टेंसी आपको इजीली थर्टी प्लस स्कोर मार के दे सकते हैं। टॉम कैडमोरे बहुत ही रिलायबल बैट्समैन है, ठीक ठाक बैटिंग कर लेता है। उसको आपको टॉम एबल को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं चल रहा है, यहाँ पर फोर्टी और यहाँ पर ट्वेंटी को भी आप कंसिडर कर सकते हो, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव को भी आप कंसिडर कर सकते हो। ये दो तीन मैच को छोड़ के इसका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा। सेन डिक्सन को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। पिछले मैच में फोर्टी वन किया था, अगर आप चाहते हो टीम में पिक कर सकते हो, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद आपको लुइस ग्रेगोरी को देखने को मिल जाएगा। मस्ट अप पिक होने वाला है। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है। पिछले मैच में थर्टी सेवन दो विकेट, उससे पहले बैटिंग नहीं किया था, उससे पहले यहाँ पर दो मैच में फ्लॉप हो गया था। फिर से यहाँ पर थर्टी रन, यहाँ पर तीन रन एक विकेट, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। लुइस ग्रेगोरी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको बेन ग्रीन को देखने को मिल जाएगा। सिर्फ पिछले मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप हो गया था, लेकिन पिछले मैच को छोड़ के आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। यहाँ पर फोर्टी रन एक विकेट, थर्टी सेवन एक विकेट, यहाँ पर दो विकेट दो विकेट, अठारह रन चार विकेट, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया है। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको ये परफॉर्मेंस करके दे सकता है, मस्ट अप पिक होने वाला है। उसके बाद आपको क्रैग ओवरटन को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ किया। यहाँ पर तेरह किया, यहाँ पर एक विकेट, यहाँ पर सत्रह रन एक विकेट, यहाँ पर तीन विकेट, मतलब ऑलमोस्ट हर मैच में ये डिसेंट पॉइंट आपको देख सकता है। उसके बाद आपको मैट हेनरी को देखने को मिल जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज होने वाला है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बोला था ये जो पिच है ये थोड़ा बाउंसी पिच है। यहाँ पर मैट हेनरी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप इसका रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हो। पिछले मैच में दो विकेट, उससे पहले चार विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, <laughs> मतलब एक भी ऐसा मैच नहीं है जहाँ पर मैट हेनरी ने विकेट नहीं चटका पाया। ऑलमोस्ट हर मैच में ही अच्छा खासा विकेट चटकाया। उसके बाद आपको जॉस डेवी को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में एक विकेट चटका दिया। ग्रैंड लीग में आप इसको जरूर ट्राई करना। इस सोडी का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है। इस साल टी ट्वेंटी प्लस में दो मैच खेला और दो मैच में चार विकेट चटका दिया। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो क्रैग ओवरटन के साथ आपको मैट हेनरी को देखने को मिल जाएगा और डेथ में मैट हेनरी के साथ आपको जॉस डेवी, बेन ग्रीन आ सकते हैं, नहीं तो लुइस ग्रेगोरी भी एक ओवर लेके आ सकते हैं। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो।
आप देख लेते हैं नॉटिंघम शहर की possible playing eleven with recent form. Alex Hales के साथ आपको जो क्लार्क को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। एलेक्स हिल्स का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, बहुत ही रिक्सी प्लेयर है, लेकिन स्मॉल लीग में इसको ड्रॉप करना और भी रिक्सी हो जाएगा क्योंकि ओपोनेंट का जो टीम है उसके पास पक्का ये रहने ही वाला है और बाई चांस अगर ये चल गया तो आपको एक तरफा मतलब लॉस करके जाएगा। सो एलेक्स हिल्स थोड़ा रिक्सी प्लेयर है। जो क्लार्क का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, एक दो मैच को छोड़ के कुछ परफॉर्मेंस खास नहीं है। यहाँ पर 72 को आप कंसीडर कर सकते हो और यहाँ पर 29, 42, 89 ये दो तीन मैच को छोड़ के ये इसका रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है, आप देख सकते हो। लंदन जेम्स इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, कुछ बार बॉलिंग भी डाल देता है लेकिन बॉलिंग से उतना इफेक्टिव नहीं रहता है और बैटिंग का भी आ, कुछ मतलब खास कुछ कर, कर नहीं पाया। उसके बाद आपको मैट मोंटागमरी को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं है। हासिब हमीद, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देखते हो तो मतलब पिछला दो ही मैच खेला, 23 और 18 गया, रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आपको टॉम मॉरिस को देखने को मिल जाएगा, इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है और ये कीपिंग से भी आपको कुछ पॉइंट देने वाला है। पिछले मैच में 68, उससे पहले 73, 31, ऑलमोस्ट हर मैच पे डिसेंट स्कोरिंग करता है और ये कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है, इसीलिए अगर आप चाहो तो टॉम मॉरिस के साथ जा सकते हो। इमाद वसीम बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। पिछले मैच में 8 रन के साथ 2 विकेट चटका दिया। शाहीन अफरीदी के बारे में मैं आपको क्या ही बोलूँ, ऑलमोस्ट हर मैच पे अच्छा खासा विकेट चटकाया और आज जो पिच है इस पिच के ऊपर शाहीन अफरीदी और भी अच्छा कर सकता है, इसलिए शाहीन अफरीदी के साथ आप ज़रूर जा सकते हो, आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। उसके बाद आपको केल्विन हैरिसन को देखने को मिल जाएगा, इसका सिलेक्शन परसेंटेज मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, पहले आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। पिछले 3 मैच में दो दो करके टोटल 6 विकेट चटकाया, पिछले मैच में 2 विकेट, उससे पहले 2 विकेट, उससे पहले 2 विकेट, यहाँ पर बीच में 2-3 मैच में विकेट ले गया था, लेकिन फिर से यहाँ पर 2 विकेट 2 विकेट। इसका सिलेक्शन परसेंटेज मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, काफ़ी कम है, आपका ये ट्राम्पिंग होने वाला है। मैथ्यू कार्टर का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, ऑलमोस्ट हर मैच में एक आधा विकेट चटका लेता है। जैक बॉल को आप पिक कर सकते हो, खास करके इस पिच के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले है। पिछले मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में जैक बॉल विकेट चटकाया। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो शाहीन अफरीदी के साथ आपको जैक बॉल को देखने को मिल जाएगा। डेथ में यही दोनों आ सकते हैं। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। स्टीफन मोनाली अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। स्टीफन मोनाली का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको जो क्लार्क को देखने को मिल जाएगा, टॉम मोरिस को देखने को मिल जाएगा और टॉम बैंटन को देखने को मिल जाएगा। जो क्लार्क के बारे में मैं आपको बोल दिया है तो ये बड़ा प्लेयर है, लेकिन फॉर्म उस तरीके का नहीं है। अगर आप चाहो तो इसका जगह टॉम मोरिस के साथ जा सकते हो, क्योंकि ये कीपिंग भी करने वाला है और इसका रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। लास्ट 3 मैच में काफ़ी अच्छा किया था। अगर आप चाहते हो जो क्लार्क के साथ भी जा सकते हो और टॉम बैंटन इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। फिलहाल मैं जो क्लार्क के साथ ही जाने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन से एलेक्स हिल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। Tom Cadmore, Will Smith must pick होने वाले हैं। टॉम एबल को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो और हासिब हमीद को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो।
ऑलराउंडर सेक्शन से वेन ग्रीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, लुइस ग्रेगोरी मास्टर पिक होने वाले हैं और इमाद वसीम बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज होने वाले हैं। बॉलिंग सेक्शन से मैट हेनरी, शाहीन अफरीदी आंख बंद करके आप इन दोनों को पिक कर सकते हो। अगर आप चाहते हो जो क्लार्क की जगह जैक बॉल को पिक कर सकते हो, क्योंकि पिच कंडीशन को देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप जैक बॉल के साथ जा सकते हो। फिलहाल अगर आप चाहते हो टॉम मोरिस की जगह जो क्लार्क को भी पिक कर सकते हो, ये आपका चॉइस है। नॉटिंघमशायर की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप टॉम मोरिस के साथ जा सकते हो, और अगर नॉटिंघमशायर की टीम चेसिंग करे उस कंडीशन में आप जो क्लार्क के साथ जा सकते हो, क्योंकि टॉम मोरिस नंबर पाँच या नंबर छः पर बैटिंग करने आएगा। चेसिंग में शायद टॉम मोरिस को उतना भी आ, मतलब रन खेलने को नहीं मिलेगा। सो उस कंडीशन में आप जो क्लार्क के साथ जा सकते हो, और आप ये भी कर सकते हो आप जैक बॉल के जगह हैरिसन के साथ जा सकते हो, क्यों लेकिन आज जो पिच है यहाँ पर स्पिनर को उतना ज़्यादा मदद नहीं मिलने वाला है, क्योंकि हार्ड पिच के ऊपर खेला जाएगा और हार्ड पिच के ऊपर पेसर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं और जैक बॉल आज इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप लुइस ग्रेगोरी को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, आप बेन ग्रीन को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। पिच कंडीशन को देखते हुए अगर सोमरसेट का टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप मैट हेनरी को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अगर नॉटिंघमशायर की टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप शाहीन अफरीदी को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।